नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे HSSC से रिलेटेड यानी कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से रिलेटेड। और यहाँ पे 12/2019 से रिलेटेड एक इंफॉर्मेशन आई है, एक नया नोटिस आया है। और यहाँ पे पर्टिकुलरली बात की जाए तो दो वैकेंसी हैं, एक लाइब्रेरियन की और दूसरी कारपेंटर की। इनका शेड्यूल आ गया है कि इनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कहाँ पे होगा और ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पंचकुला में होना है। इनकी डेट भी आ गई है। इससे रिलेटेड जो अगली इंफॉर्मेशन है वो ये है कि इनको अपने डॉक्यूमेंट HSSC की साइट के ऊपर अपलोड करने हैं और ये ओरिजिनल फॉर्म में यानी कि फोटो खींच के ओरिजिनल के उनके अपलोड करने हैं। सीरियल नंबर और स्लॉट उनका मेंटेन रखना है। फिर उसके बाद आपने प्रिंट आउट लेना है और प्रिंट आउट के साथ में सभी फोटोकॉपी और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आपको साथ में जाने हैं। और इसके साथ में कुछ चीज़ें और भी यहाँ पे अपलोड कर दी हैं HSSC ने। वो चीज़ें हैं कि जैसे मान के चलो कि आपके फादर किसी कारणवश नहीं रहे हैं तो वो सर्टिफिकेट आपको डाउनलोड करना, उसको भर के लेके जाना है। यदि आप विडो हैं तो वो सर्टिफिकेट आपको भर के लेके जाना है। और एक अनेक्सर E1 है वो सभी के लिए है, वो सर्टिफिकेट भी अंडरटेकिंग का है, वो भी सभी को यहाँ पे लेके जाना है। इसके साथ में सारी इंफॉर्मेशन हम जानेंगे कि किस प्रकार का लेटर है, कौन सी इंफॉर्मेशन ये आई है, क्योंकि इससे पहले भी एक लेटर आया था 1 मार्च 2020 को और उसी की कड़ी में ये अगला फर्दर नोटिस आया है। तो इसको आपको समझ लेना चाहिए कि किस प्रकार से अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और कौन कौन से प्रिंट आउट आपको अपने साथ में लेके जाने हैं, तब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो इसके साथ में दोस्तों मैं आपसे एक अपील करना चाहता हूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमारे वीडियो को शेयर और लाइक करें। और दूसरा चैनल DVLOG है उसे भी आप सब्सक्राइब कर लें और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगा। और इस पूरी इन्फॉर्मेशन को आप देखिएगा, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि कई इन्फॉर्मेशन हो सकता है आपसे छूट गई हो। एक बार फिर से आपका स्वागत है। यहाँ पे आप जैसा देख रहे हैं कि ये हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से नोटिस है और जो नोटिस आया था 1 मार्च 2020 को और किससे रिलेटेड था, लाइब्रेरियन से रिलेटेड और कारपेंटर इंस्ट्रक्टर से रिलेटेड, उसी का कंटिन्यूअस है, यानी कि उसी के बारे में फर्दर नोटिफाई किया गया है कि कुछ कैंडिडेट्स को ध्यान रखना है अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड। और ये किस बारे में है कि आप ये देखिए कि एडवर्टीजमेंट नंबर 12/2019 है, कैटेगरी नंबर 3 से लेके 96 तक का यहाँ पे बताया गया है। और ये रोल नंबर यहाँ पे मेंशन कर रखे हैं कि जैसे रोल नंबर आप देख सकते हैं, ये रोल नंबर मेंशन किया हुआ है यहाँ पे कि इनका टाइमिंग बता रखा है कि डेट और टाइम क्या है कि 11 मार्च 2020 को इनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होनी है 9 बजे से लेके। और ये लाइब्रेरियन की पोस्ट है, एडवर्टीजमेंट नंबर 12/2019 और कैटेगरी नंबर 3 है। इसमें ताऊ देवीलाल स्टेडियम पंचकुला सेक्टर 3 के अंदर यहाँ पे जगह बता रखी है, यहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। और उसके बाद में 12 मार्च 2020 को 9 बजे कारपेंटर इंस्ट्रक्टर का जगह यही है, ताऊ देवीलाल स्टेडियम और कैटेगरी नंबर 12/2019 96 में कैटेगरी है और ये दे रखे हैं यहाँ पे रोल नंबर। उसके बाद में क्या मेंशन कर रखा है, उसके बाद में बता रखा है कि कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं और उनके डॉक्यूमेंट की स्क्रूटनी के लिए, और कुछ मैंडेटरी बातें हैं जो नीचे मेंशन की गई हैं। वो मैंडेटरी बातें क्या हैं यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ आपको क्या करना होगा, एक स्क्रूटनी फॉर्म फिल करना होगा जो 12/2019 का है, जो वेबसाइट पे दे रखा है hssc.gov.in की वेबसाइट के ऊपर। बॉक्स के अंदर डिमांड की गई है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का मतलब यहाँ पे उसकी फोटोकॉपी, उसका फोटो उतार के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को आपको अपलोड कर देना है एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की फॉर्म में, यानी कि फोटोकॉपी की फोटो मत लें, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की आप फोटो ले लें। उसके बाद में आपको फाइनल प्रिंट आउट ले लेना है। और फिर क्या करना है कि उस डॉक्यूमेंट्स के साथ में कैंडिडेट को अपने सारे डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी वगैरह, जो पेज नंबर हैं, टोटल पेज नंबर कितने हैं, वो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते समय वो स्क्रूटनी फॉर्म में आपको मेंशन कर देना है। फिर उसके बाद में है नेक्स्ट, यदि आप देखेंगे तो ये साइन किए हुए आपके स्क्रूटनी फॉर्म और सारे के सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट फोटोकॉपी की फॉर्म में आपको लेके आने हैं जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। और नीचे ये बता रखा है कि आपने स्क्रूटनी फॉर्म में सीरियल नंबर है, टाइम स्लॉट है, कमेटी ने जो अलॉट कर रखा टाइम उसी के अनुसार आना होगा। इसके अलावा आपको नहीं फर्दर इसके बारे में आना है। बाकी टर्म एंड कंडीशन सारी की सारी सेम है, जो कि 1 मार्च 2020 के नोटिस के अनुसार है। 4 मार्च 2020 को ये नोटिफिकेशन आपका आ गया था और ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं आज। इस दूसरे डॉक्यूमेंट में आप देखोगे कि ये सर्टिफिकेट हैं, ये आपने यदि सबमिट नहीं किए हैं तो इनको आपको सबमिट करना है और ये लेके आना है। और ये किस प्रकार के हैं आप ये देखिए कि सर्टिफिकेट किसके लिए है, जिसके फादर नहीं है, जिसके फादर गुजर गए हैं उनके लिए है। ये सर्टिफिकेट आपको भरना है। और यदि आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं वही HSSC की साइट पर जाके इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा डॉक्यूमेंट आपका है विडो सर्टिफिकेट से रिलेटेड, और यदि आप विडो हैं तो आपको इसको भर के लेके जाना होगा। फिर है आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। यदि आप एक्सपीरियंस के बारे में है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको फिल करना है, इसको भी आप वहीं से साइट से ले सकते हैं। और ये एक अनेक्सर दे रखा है E1, ये सब के लिए कंपलसरी है, ये आपको सबको भर के ले जाना है साथ में। तो इसका भी आपको ध्यान रखना है कि ये चीज़ें हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और ये रिलेटेड हैं HSSC से रिलेटेड, लाइब्रेरियन और कारपेंटर की पोस्ट से रिलेटेड है। तो ये था आज का कंटेंट। उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इसके साथ में हमारे दूसरे चैनल DVLOG को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे वीडियो को शेयर और लाइक कीजिएगा। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।